मुकुट से हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय चिराग पासवान जी को। हाजीपुर का सांसद कैसा है? चिराग पासवान जिंदाबाद। चिराग पासवान जिंदाबाद।
नमस्कार, मैं हूं रवि रंजन, आप देख रहे हैं Live Bihar. हाजीपुर के अक्षयवट स्टेडियम में चिराग पासवान ने एक बड़ी सभा को संबोधित किया है। हम आपको जो तस्वीरें दिखा रहे हैं, ये ताज़ा तस्वीरें उस समय की हैं जब चिराग पासवान मंच पर पहुंचे और उनकी मां रीना पासवान भी मंच पर पहुंची हैं। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं सीधे हाजीपुर से, जहां पर आप देख पा रहे हैं कि एक बड़ी भीड़ चिराग पासवान को देखने और सुनने के लिए वहां स्टेडियम में पहुंची है। हम आपको ये बताते चलें कि बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट ये संकल्प सभा का आयोजन आज एक तरह से चिराग पासवान ने हाजीपुर में अपने चाचा पशुपति पारस को अपना शक्ति दिखाने के लिए एक बड़ी रैली का आयोजन किया है। ये एक तरह से चिराग पासवान का हाजीपुर में शक्ति प्रदर्शन है और इसमें चिराग पासवान को आप देख पा रहे हैं किस तरह से एक बड़ी जनसभा के सामने चिराग पासवान खड़े हैं। मंच पर उनकी मां रीना पासवान भी पहुंची हैं और उनका बड़े गर्मजोशी से लोगों ने स्वागत किया है। लोग जमकर नारेबाजी कर रहे हैं और लोग चिराग पासवान जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं। हम जो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं ये हाजीपुर अक्षयवट स्टेडियम से है, जहां पर चिराग पासवान एक जनसभा को संबोधित करने वाले हैं और इसी सभा में उनकी मां रीना पासवान भी पहुंची हैं। जो तस्वीरें आप देख रहे हैं इससे लगता है कि चिराग पासवान ने जो अपने चाचा पशुपति पारस को ये दिखाने की कोशिश की है कि हाजीपुर सीट उनकी है और यहीं पर उनका जो एक एकाधिकार है इस सीट पर, वो इस दिखाने के लिए एक तरह से शक्ति प्रदर्शन कर रहे हैं। और चिराग पासवान ये बताना चाहते हैं कि हाजीपुर सीट से वही चुनाव लड़ेंगे या उनकी मां लड़ेंगी। हालांकि अभी तक ये साफ नहीं हो पाया है कि हाजीपुर से कौन प्रत्याशी होगा, लेकिन चिराग पासवान ये लगातार कहते रहे हैं कि हाजीपुर सीट उनकी है, उनके पिता का उत्तराधिकार माने उनके बेटे को ही मिलना है और ये उस उत्तराधिकार को छोड़ना नहीं चाहते। पशुपति पारस हालांकि बार बार कहते रहे हैं कि हाजीपुर सीट को वो नहीं छड़े छोड़ेंगे, लेकिन जिस तरह से भीड़ वहां पर उमड़ी है, जिस तरह से लोगों में जोश है, खास तौर पे वहां पर युवक और औरतें, महिलाएं जिस तरह से जुटी हैं और चिराग पासवान के समर्थन में जिस तरह से नारे लग रहे हैं, तो लग रहा है कि चिराग पासवान ने जिस मंशा से इस रैली का आयोजन किया, इस तरह से वो एक तरह से वो अपना शक्ति प्रदर्शन करना चाहते थे और इस शक्ति प्रदर्शन में वो सफल होते दिख रहे हैं। हालांकि चिराग पासवान ने अभी लोगों को संबोधित नहीं किया है, लेकिन जो ताज़ा तस्वीरें हैं हम आपको इसीलिए आपके सामने लेकर आए हैं कि चिराग पासवान हाजीपुर में जो शक्ति प्रदर्शन कर रहे हैं उसमें वो सफल दिख रहे हैं। जो भीड़ कह रही है, लोगों में जो जोश है, नौजवान जिस तरह से नारेबाजी कर रहे हैं, उससे लगता है कि Chirag Paswan ने अपने चाचा पशुपति पारस को कड़ी चुनौती देने की कोशिश की है। तो इस तरह के और भी अपडेट्स जैसे जैसे आते जाएंगे हम आपको देते जाएंगे। जुड़े रहिए Live Bihar के साथ। Live Bihar पर हर अपडेट सबसे पहले हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं। देखते रहिए Live Bihar. नमस्कार।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।